नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मैं Dhirendra Chaurasia अपने channel Dhirendra Chaurasia the knowledgeable video पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों यदि आज आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, पहली बार आए हैं, तो आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पसंद आने पर मेरे video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों मैं जैसा कि आप जानते हैं कि छत्तीसगढ़ में रहता हूं, तो एक बार मैं जा रहा था तो एक भाई साहब मुझे ट्रेन में मिले और उन्होंने मुझसे बताया कि भाई साहब आप छत्तीसगढ़ में रहते हैं और मैंने अपने पूरे जीवन काल में कभी भी coal mine नहीं देखी है। आपको तो पता है दोस्तों, छत्तीसगढ़ हो गया, जैसे झारखंड हो गया, और यहाँ पर जो है वो coal mine काफ़ी फेमस हैं पूरे भारत में। एक बहुत बड़ा ये कोयले का सबसे बड़ा जो एक बता सकते हैं खदान और सोर्स जो है कोयले को निकालने का, coal mine होती हैं, जिनमें से झारखंड और छत्तीसगढ़ आपका ये Colliery एरिया है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर दोस्तों। काफ़ी वर्ल्ड की फेमस जो कॉलरीज़ हैं ये छत्तीसगढ़ और आपके झारखंड में पाई जाती हैं। तो मैंने उन भाई साहब से कहा ठीक है भाई साहब, मैं आपकी बात पे बिल्कुल ध्यान दूंगा और मैं एक video इस चीज़ पर ज़रूर बनाऊंगा। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा video लेके आया हूं जो कि छत्तीसगढ़ और झारखंड के लोगों के लिए तो मतलब अमूमन देखा जाए तो कहीं भी ना कभी जीवन काल में अपना खदान देखते ही हैं, परंतु काफ़ी सारे मैदानी इलाके जैसे दिल्ली हो गया, उधर के उत्तर भारत के राज्य हो गए, उत्तर प्रदेश हो गया, और भी ऐसे राज्य जहाँ पर Colliery नहीं है, coal माइंस नहीं हैं और जिनको कभी भी अपने जीवन काल में coal mine देखने का मौका नहीं मिलता है। तो दोस्तों मैंने आज उन सब का ध्यान रखते हुए ये एक video बनाया है। और देखिए दोस्तों कितना ये जो अभी आपको दिख रहा है ये पूरा ओपन कास्ट चिरमिरी की coal mine का है video. ओपन कास्ट का मतलब ये होता है दोस्तों कि खुले में मतलब जो है कोयला बिल्कुल ओपन जो होता है मशीनों से, क्रेशर के जो मशीनें होती हैं, बड़ी बड़ी ट्रॉले होते हैं, इनसे ओपनली डिग करा जाता है, ओपन कोयले को निकाला जाता है। मतलब आप देख सकते हैं वो एक माइन में एक दूसरी तरह की माइन भी होती हैं जिसमें अंदर जाते हैं जो वहाँ के कर्मचारी होते हैं coal माइंस के, वो काफ़ी अंदर गहरे में जाते हैं दोस्तों। तो वो माइन जो होती हैं वो इंटरनल होती हैं, वो काफ़ी ज़्यादा ज़मीन के अंदर पे होती हैं और माइनिंग का काम चलता है। परंतु ये जो video बनाया है ये मैंने ओपन कास्ट जो चिरमिरी जो छत्तीसगढ़ में है, चिरमिरी coal mine यहाँ का है दोस्तों। ये क्या है, एक बिल्कुल ओपन माइन है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बड़े-बड़े आपको ट्राले दिखेंगे, जो कि देखिए सामने का एरिया जितना भी है, गड्ढे जहाँ पर आपको दिख रहे हैं, जहाँ पर ब्रिक कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है। देखिए ये अभी जो है ये पूरा प्लांट लगा है दोस्तों, वहाँ अंदर जाना जल्दी अलाउ नहीं रहता है, आप बिल्कुल अंदर तक नहीं जा सकते हैं यदि आप माइन में वर्क नहीं करते हैं। तो जहाँ तक दोस्तों मैंने कोशिश करी है आपको ज़्यादा से ज़्यादा दिखा सकूँ। देखिए जहाँ पर आपको बहुत ही ध्यान से आपको देखने पर ट्रक दिखेंगे और एक प्लांट दिखेगा जिसमें से coal coal जितना भी कोयला जो है वो डिग किया जाता है। और फिर इन ट्रालों में जो ट्रक हैं, लोडर हैं, उनमें भर के ये अपने अपने पावर हाउस और जहाँ पर भी जो सप्लाई चेन होती है वहाँ पर पहुँचा दिया जाता है दोस्तों। आप देख सकते हैं इसके अलावा जो ब्रिक कंस्ट्रक्शन का बड़ा सा जो गड्ढा है दिख रहा है आपको, यहाँ से भी माइनिंग का काम कर लिया गया है दोस्तों। एक समय पे यहाँ पर कोयला था, कोयला निकाल लिया गया है ओपन कास्ट कटिंग करके। और ये अभी जो गड्ढा बन गया है एक काफ़ी डीप, आप ये समझ सकते हैं बिल्कुल पहाड़ के बराबर का गहराई हो रहती है दोस्तों। देख सकते हैं आप जो सामने ये जो आपको एरिया दिख रहा है, ये देखिए ट्रक खड़ा हुआ है और ये देखिए प्लांट छोटा सा दिख रहा है, पर बहुत बड़ा प्लांट है दोस्तों। बिल्कुल पहाड़ के बराबर जितना ऊपर पहाड़ होता है उतना ही गहरा करके चले जाते हैं दोस्तों। ट्रक बिल्कुल आपको बिल्कुल छोटा सा दिखेगा, आप समझ सकते हैं कितना मतलब कि बड़ा एरिया होता है दोस्तों। देखिए ये सामने पहाड़ दिख रहा है, ये, ये आपको एक पूरा पहाड़ है दोस्तों। और ये इसमें जो नीचे पे कट करके दोस्तों पूरा ये इस ये ओपन कॉस्ट जो है Colliery का ये एक पार्ट है जिसमें से एरिया बनाया गया है कोयले को निकालने के लिए। पूरी कटिंग करी गई दोस्तों। देखिए सामने आपको ब्लैक ब्लैक सा दिख रहा है, सब को coal का एरिया है। यहाँ से को coal coal को डिग किया जाता है, कोयला निकाला जाता है। और माइनिंग में है तो दोस्तों आपको पता ही है काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव ये रीजन होता है, तो हमेशा से ख्याल रखा जाता है। देखिए सामने आपको दोस्तों जो ब्रिक जो चट्टे बोलते हैं, ईंटों के चट्टे दिखाई पड़ रहे हैं। ये एक समय पे यहाँ से कोयले को पूरा डिग कर लिया गया, पूरा कोयला भरा हुआ था दोस्तों। तो आज भी ये छत्तीसगढ़ जो है बहुत ही नेचुरल रिसोर्सेज के मामले में रिच एक स्टेट है दोस्तों, ये तो आपको पता ही है। आपका ग्रेफाइट और coal और काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं, जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, जिससे भरा हुआ है, अभ्रक है आपका, है ना दोस्तों। तो आशा करता हूँ दोस्तों मेरे द्वारा बनाया हुआ video जो आपको पसंद आया होगा और आपको किसी ना किसी तरह से थोड़ी बहुत भी यदि मैं जानकारी दे सका, कुछ आपके नॉलेज में थोड़ा सा भी इन्हेंस कर सका, तो मैं दोस्तों अपने इस video को समझूंगा कि बनाना मेरा सफल हो गया है दोस्तों। बाकी आप सबका प्यार मिलता रहे, आप सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें, लाइक करते रहें, video को शेयर करते रहें। धन्यवाद दोस्तों।